राहुल गांधी और पप्पू दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। पंद्रह साल का रिकॉर्ड उठा के बीस साल का देखिएगा तो किसी ने अपने लड़के का नाम राहुल नहीं रखा, क्योंकि राहुल कहते ही पप्पू और बेवकूफ़ी की बात होती। जैसे akhilesh yadav की आप बात करेंगे, जिसने अपने बाप को धक्का दे करके स्वयंभू राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए, अपने चाचा को ऐसे भरे मन से धक्का दिया, जिसने अपने परिवार में अपने बुजुर्गों को बेइज्जत करने का काम किया, वो प्रदेश कैसे चलाएगा।
उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर पहुंचे कैबिनेट मंत्री नंद गोपाल नंदी ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर निशाना साधा है। नंद गोपाल नंदी ने कहा कि पिछले दस से पंद्रह सालों में किसी भी व्यक्ति ने अपने बच्चे का नाम राहुल नहीं रखा है, क्योंकि राहुल और पप्पू एक दूसरे के पर्यायवाची होते हैं।
कांग्रेस ने लंबे समय तक यहाँ राज किया और उसका नतीजा आप सब ने और इस प्रदेश की जनता, इस देश की जनता ने देखा। आज कांग्रेस समाप्त है, कोई पूछने वाला नहीं। और जो उनके नेता है राहुल गांधी, राहुल गांधी और पप्पू दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची हैं। पंद्रह साल का रिकॉर्ड उठा के बीस साल का देखिएगा तो किसी ने अपने लड़के का नाम राहुल नहीं रखा, क्योंकि राहुल कहते ही पप्पू और बेवकूफ़ी की बात होती।
राहुल गांधी के साथ साथ योगी सरकार के मंत्री ने akhilesh yadav पर भी करारा निशाना साधा है।
akhilesh yadav की आप बात करेंगे, जिसने अपने बाप को धक्का दे करके स्वयंभू राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गए, अपने चाचा को ऐसे भरे मन से धक्का दिया, जिसने अपने परिवार में अपने बुजुर्गों को बेइज्जत करने का काम किया, वो प्रदेश कैसे चलाएगा। मैंडेट मिला था मुलायम सिंह जी को, samajwadi party की सरकार बनी और उन्होंने अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाया और पूरे पाँच साल वो वीडियो गेम और टैबलेट और लैपटॉप पर खेलते हुए समय बिता दिए। आज वो बाहर निकलने की बात करते हैं, नैमिषारण्य गए हैं, ज़रूर उनको इस बात का आभास होगा कि किस तरह से गुंडागर्दी थी उनकी सरकार में। और
इतना ही नहीं, आगे उन्होंने सपा और बसपा को चोर चोर मौसेरे भाई तक बता डाला।
लोग कहते थे एक बार सपा एक बार बसपा, एक बार सपा एक बार बसपा, ये दोनों एक हो जाएंगे तो क्या होगा। जनता ने चोर चोर मौसेरे भाई को नकार दिया और दो हज़ार उन्नीस में और ज़्यादा बहुमत से प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री बन करके आए। मैं दावे के साथ कहता हूं दो हज़ार चौबीस में और प्रचंड बहुमत के साथ आएंगे।
नंदी ने आगे कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश आगे बढ़ रहा है। जब भाजपा सत्ता में आई थी तब यूपी में दो एक्सप्रेसवे थे, अब छह पर काम चल रहा है। यूपी में सात एक्सप्रेसवे हो जाएंगे।
कि किस तरह से गुंडागर्दी थी उनकी सरकार में और किस तरह से अब नैमिषारण्य का विकास हुआ है, अयोध्या का विकास हुआ है, वाराणसी में काशी कॉरिडोर बना है, विंध्यवासिनी कॉरिडोर बनकर के तैयार हो रहा है। मथुरा में तेज़ी से विकास हो रहा है। अगर आप हाईवे पे जाएंगे तो बगल में आपको सड़क बनते हुए दिखाई पड़ेगी। पूरे देश का जो एक्सप्रेसवे का नेटवर्क है अभी सैंतीस पॉइंट सात परसेंट है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने बारह जुलाई दो हज़ार बाईस को जब बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का लोकार्पण किया तो सैंतीस पॉइंट सात परसेंट है। अभी हम गंगा एक्सप्रेसवे बना रहे हैं, जो आने वाले कुंभ में मेरठ से लोग गंगा स्नान करने के लिए पाँच घंटे छः घंटे में पहुंचेंगे। छः और एक्सप्रेसवे बन रहे हैं, सात एक्सप्रेसवे के साथ देश का कुल एक्सप्रेसवे।
वहीं दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव को लेकर nand gopal gupta nandi ने कहा कि दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस की तुलना में bjp ज्यादा बहुमत से सरकार बनाएगी।